सो हेलो ट्रेडर, कैसे हैं आप सभी। आज की वीडियो में हम फिर से लाइव trading करने वाले हैं और 20k चैलेंज का ये फोर्थ पार्ट है। इससे पहले हम तीन पार्ट अपलोड कर चुके हैं। एंड आज के दिन पता है क्या हुआ है, आज के दिन बिल्कुल सेम वैसा ही हुआ है जैसा कि मेरे साथ कल, कल के दिन हुआ था, या शायद परसों या कल, कल के दिन हुआ था। बिल्कुल सेम मार्केट उसी कंडीशन में उसी तरीके से मार्केट रेसिस्टेंस के ऊपर जा रही थी, मतलब तोड़ के ऊपर जा रही थी, मतलब रेसिस्टेंस पर थी और वहाँ पर नेगेटिव कैंडल बनाई जा रही थी। तो वो ही सिचुएशन बन रही थी जो कल बन रही थी। और यहाँ पर मैं पुट के लिए बाय करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जो भी है मुझे याद आ गया कल क्या हुआ था भाई साहब, कैंडल की क्लोजिंग भी नहीं हुई थी और मैंने पुट के लिए बाय कर लिया था। तो ये एक गलती थी मेरी जो कि शायद मैंने आज सुधारने की कोशिश की है, क्योंकि बिल्कुल सेम बिल्कुल उसी तरीके से आज के दिन मार्केट बिल्कुल सेम उसी तरीके से रेसिस्टेंस पर मार्केट गई और उसी वैसे ही कैंडल मार्केट बना रही थी, मैंने आपको दिखाया भी है। एंड उसके बाद कंडीशन मैंने अप्लाई की कि जब तक भाई साहब कैंडल की क्लोजिंग नहीं हो जाती मैं यहाँ पर पुट में एंट्री नहीं लूंगा। और उसके बाद मार्केट ने क्या किया, मार्केट डायरेक्ट ऊपर चली गई रेसिस्टेंस को तोड़कर, मतलब कोई स्विंग वगैरह कुछ नहीं बनाया पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम में। तो स्विंग नहीं बनाया तो भाई मैंने कॉल में भी एंट्री नहीं ली, आ, क्योंकि यार स्विंग बनना चाहिए। और उसके बाद जो भी है एक छोटी सी कॉल में एंट्री बनी थी जिसमें मैं ट्रैप हो गया। ट्रैप आप देखना कि किस तरीके से ट्रैप हुआ हूँ मैं, मतलब बिल्कुल अच्छा पैटर्न बन रहा था, बिल्कुल स्पॉट पर मार्केट आकर मतलब रिटेस्ट नहीं करती है, ऊपर जाकर रेजिस्टेंस पर रिटेस्ट करती है, वैसे रिटेस्ट। उसके बाद कैंडल भी बनाई बुलिश बढ़िया तरीके से पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम में, लेकिन ऊपर नहीं गई। कैंडल की क्लोजिंग भी हो गई बढ़िया तरीके से, मैंने बाय किया जो भी है, लेकिन ऊपर नहीं गई, अपना ऐसे लेट हो गया। लेकिन उसके बाद भाई साहब मुझे काफ़ी टाइम से बैठना पड़ा कि कोई ना कोई ट्रेड ज़रूर मिलेगी। उसके बाद एक ट्रेड मिली मुझे पुट में, तो काफ़ी अच्छा उसमें जो भी है आ, हुआ है। आप देख लेना लास्ट में क्या हुआ और कैसे हुआ है, किस तरीके से मैंने वो ट्रेड को एग्जीक्यूट किया था, किस तरीके से मैंने क्यों बाय किया था एंड क्या कारण था कि मैंने पुट में बाय किया और कैसे कहाँ तक जो भी है मार्केट गई है, वो सब कुछ मैंने जो भी है उसमें बताया। लेकिन एक दिक्कत हो गई, काफ़ी यार कमेंट आ रहे थे कि वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाती है, तो बड़ी यार इस कारण से हो जाती है क्योंकि मैं आपको हर एक वो बताता हूँ कि कौन सा प्रीमियम प्राइस खरीद रहा हूँ, कब खरीद रहा हूँ, कितनी क्वांटिटी ले रहा हूँ एंड मतलब छोटी छोटी चीज़ें मैं आपको बताता था। तब वो चालीस मिनट की बन गई है, घंटे की जैसे भी बन गई। तो आज मैंने थोड़ा सा अलग किया है, मैंने आपको लाइव trading करके तो दिखाई है लेकिन वो अलग तरीके से है थोड़ी सी, मतलब मैंने आपको लाइव ट्रेड वो नहीं लेके दिखाई, इसलिए सो माफ़ी चाहूँगा। लेकिन मैं कोशिश करूंगा यार लाइव दिखाने की। अब लाइव में दिखाता हूँ ना तो थोड़ी सी लेंथ बड़ी हो जाती है वीडियो की, इस कारण से फिर दिक्कत हो गई। लेकिन वीडियो कंप्लीट देखना और वीडियो को प्लीज़ लाइक ज़रूर कर देना। एंड चलते हैं वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो ट्रेडर अभी आप देख सकते हैं मार्केट ओपन हो चुकी है। मार्केट ओपन हुए लगभग 10-15 मिनट हो चुके हैं, 9 मिनट के करीब हो चुकी है, नौ चौबीस, नौ चौबीस अभी हो चुके हैं। एंड कल के क्लोजिंग के पास से ही मार्केट में एक यहाँ पर हमें बाइंग मोमेंट देखने को मिला है।
एंड अच्छी बात है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन देखो कल के दिन ना मार्केट ने 555 के ऊपर सस्टेंस नहीं किया बिल्कुल भी, मतलब इसके ऊपर गई नहीं। लेकिन आज के दिन देखो जा रही है पाँच सौ इकहत्तर सत्तर तक होकर आ रही है, लेकिन सस्टेंस अगर नहीं हो पाई तो यहाँ पर मार्केट नीचे की तरफ आ सकती है, क्योंकि 555 का जो लेवल है ना वो एक साइकोलॉजी लेवल होता है, इसी कारण से मैं आपको बोल रहा हूँ। तो 555 के ऊपर अगर ये सस्टेंस हो जाती है अच्छे तरीके से तो हो सकता है मार्केट थोड़ी सी ऊपर जाए, लेकिन ये रेसिस्टेंस मार्केट के लिए काम करेगा। लेकिन हम ऐसे ही ट्रेड नहीं ले सकते कि रेसिस्टेंस है तो मार्केट नीचे आएगी, नहीं, ऐसे हमने काफ़ी बार पहले भी गलती कर दी है, ना कोई पैटर्न बना है ना कोई कुछ, सिर्फ और सिर्फ ओपन इंटरेस्ट को देखकर एंड यहाँ पर हमने अपनी ट्रेड को एग्जीक्यूट किया था, उस कारण से काफ़ी लॉस हमें देखने को मिला है। लेकिन आगे से हम ये गलती करने वाले नहीं है। ओके, कोई दिक्कत नहीं है। एंड मार्केट अभी देखो काफ़ी ज़्यादा बायर है मार्केट में फ़िलहाल तो इस लेवल पर, क्योंकि कल के दिन भी इस लेवल से छोटी सी बाइंग हमें देखने को मिली थी, तो आज भी थोड़ी सी मार्केट ऊपर की तरफ गई है। हाँ, लेकिन ये वाला जो लेवल है ये रेसिस्टेंस का मार्केट का काम कर रहा है, इसके ऊपर जाकर कोई स्विंग बनाए, कोई रिटेस्ट करे, उसके ऊपर जाती है तो हमारा नेक्स्ट लेवल हो सकता है छः सौ चालीस के आसपास, एंड उसके बाद फिर सात सौ पच्चीस के आसपास जो उससे नेक्स्ट लेवल है। लेकिन इतने ऊपर जाने के चांसेस फ़िलहाल तो नहीं है। इसके ऊपर ट्रेड करेगा मार्केट, उसके बाद ही हम कॉल के लिए एंट्री लेंगे, अन्यथा हम कॉल के लिए एंट्री अभी नहीं लेंगे क्योंकि थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा है। वैसे तो मार्केट में डेली रिस्क रहता ही है, लेकिन हाँ ये जो रेंज अभी बन रही है ना ये थोड़ी सी ज़्यादा दिक्कत देने वाली है, क्योंकि इस लेवल पर जो भी जो कि एक बायर का लेवल है, मतलब कि एक साइकोलॉजी नंबर है, इस लेवल के ऊपर मार्केट ट्रेड कर रहा है, तो इस लेवल पर थोड़े से बायर एक्टिव हैं जो कि नहीं चाहते कि मार्केट नीचे की तरफ आए। और जो असली जो सेलर होते हैं, जो मतलब अपनी पोजीशन को अच्छे तरीके से काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में क्रिएट करते हैं, वो इसी लेवल के मार्केट नीचे ट्रेड करेगा ना, उसके बाद ही वो एंट्री लेंगे, अन्यथा ये छोटी मोटी सेलिंग करेक्शन हमें देखने को मिल सकता है। तो इसमें देखते हैं कि स्कैल्पिंग बनती है क्या बनती है। हाँ, एक कमेंट काफ़ी ज़्यादा आया था जिस पर मैं फोकस कर रहा हूँ और शायद मुझे उस तरीके को अपनाना भी चाहिए। आखिर मार्केट में देखो, अगर मार्केट में किसी रेंज में मार्केट फंसा है तो उसमें हमें क्या करना चाहिए। काफ़ी ट्रेडर ने कमेंट किया था, हाँ अच्छी बात है, अच्छे कमेंट किए थे। तो उनका कहना है कि अब देखो रेंज में मार्केट फंसी है तो हमें ज़्यादा बड़ा टारगेट तो मिल नहीं सकता, तो क्यों ना हम एक तरीका अपनाएं, लाइक हम एक ट्रेड में, यानी एक ट्रेड में 700 800 जैसा भी प्रॉफिट बनता है हम उसको एक्सेप्ट करें और उस एंट्री को यानी उस प्रॉफिट को हम एक्सेप्ट करें और उस प्रॉफिट को हम जो भी बुक करें। कहने का मतलब ये है, अगर हमारा दो के का यानी 2000 का टारगेट है तो हम इसे तीन हिस्से में बांट सकते हैं, लाइक सात सात सौ रुपये हम यहाँ पर तीनों ट्रेड में प्रॉफिट कर सकते हैं। तो ये तरीका मैं अपनाने की कोशिश करूँगा, ज़्यादा प्रॉफिट के चक्कर में शायद ऐसा ही हो रहा है। एंड इसको अप्लाई करके आज देखते हैं तो काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो वीडियो को लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आप वीडियो को लाइक नहीं करते, मैं देख रहा हूँ यार वीडियो पर ट्वेंटी के व्यू है लेकिन लाइक वन की है। तो आप परसेंटेज निकाल सकते हो कि कितने ट्रेडर, कितने सब्सक्राइबर वीडियो को लाइक कर रहे हैं। वो अलग बात है, अगर आपको पसंद नहीं आ रही है, आपको एक परसेंट दो परसेंट भी इससे कुछ सीखने को नहीं मिल रहा है, ऐसा तो हो नहीं सकता। अगर आप टाइम दे रहे हैं तो कुछ ना कुछ ज़रूर सीख रहे हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, एक तो लाइक बनती है यार। ओके, अभी चलने देते हैं मार्केट को, ना ही हमें पुट में एंट्री बनी है, ना ही कॉल में एंट्री बनी है। सो इंतज़ार करता हूँ मैं। एंड अभी जो ओपन इंटरेस्ट मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ, ओपन इंटरेस्ट थोड़ा बहुत काम करता है, ट्रैप करता है, वो अलग बात है। मैं एक मिनट रुको। एंड अभी मैं ऑप्शन चैनल पर क्लिक करके आपको दिखाता हूँ, वाई पर क्लिक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊँ तो यहाँ पर देखो एक लेवल है, 600 का लेवल है, तेईस हज़ार के करीब यहाँ पर ओ आई है। एंड नीचे का सपोर्ट जो अभी ले रहा है मार्केट तेईस हज़ार पाँच सौ का है, चौबीस हज़ार के करीब ओ आई है, इस तरफ अठारह हज़ार का करीब। अगर देखो मार्केट 500 के लेवल को तोड़ती है ना, तो जो इधर का ओ आई है वो ट्रैप हो जाएगा, उसे अपनी पोजीशन को एग्जिट करना पड़ेगा। तो मार्केट में एक अच्छी खासी मूवमेंट हमें नीचे की तरफ देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर मार्केट 600 को ऊपर की तरफ ब्रेक कर देता है, यहाँ पर सस्टेंस करता है, टाइम बिताता है, तो 600 पर जो ओपन इंटरेस्ट है कॉल ओ आई वो बुरी तरीके से ट्रैप होगा और उसे अपनी पोजीशन से एग्जिट करना होगा, यानी कि बाय करना होगा। तो दो तरीके से यहाँ पर बाय होने के कारण मार्केट में एक हमें मूवमेंट मिल सकती है लगभग 70 से 80 पॉइंट की, जो कि जा सकता है 650 से लेकर 680 तक, ठीक है ना। एक बार हम लेवल को थोड़ा सा ठीक लगा लेते हैं, क्योंकि पहला सपोर्ट यही है जो कि है चार सौ पिचासी के लगभग, ठीक है ना। इस सपोर्ट को मार्केट नीचे की तरफ ब्रेक करेगी तो मार्केट आने के चांसेस नीचे रहेंगे। और वैसे भी मूविंग एवरेज के मार्केट ऊपर ही जो भी है ट्रेड कर रहा है, 50 दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर मार्केट अभी है, नीचे नहीं है। इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि अभी देखो हम पुट में एंट्री नहीं ले सकते, क्योंकि मार्केट अभी बुलिश है छोटे टाइम फ्रेम में और बायर थोड़े से ज़्यादा एक्टिव है। कैंडल के बिहेव से मुझे दिख रहा है, कैंडल की साइकोलॉजी से मुझे ऐसा दिख रहा है, 15 मिनट की कैंडल मुझे ये बता रही है। एंड जो भी है H D F C bank को भी मैं आज लेकर चलूँगा साथ में, H D F C bank को भी देख रहा हूँ। एंड थोड़ा बहुत हम ओ आई भी लेके चलेंगे, उसके बाद देखते हैं कि होता क्या है। ये जो अभी 600 के करीब ओ आई है ना, 23,000 का, इस तरफ का ओ आई अगर इंक्रीज़ होता है 600 पर तो शायद मार्केट ऊपर की तरफ जा सकती है, नहीं तो मार्केट क्या कर सकती है, यहाँ पर थोड़ा सा टाइम बिताने के बाद, थोड़ा सा टाइम बिताए उसके ऊपर बाद में ब्रेकआउट देती है, तो एक हमें मूवमेंट मिल सकती है। लेकिन इसी तरीके से भाई हमें छोटी सी एंट्री चाहिए, छोटा सा प्रॉफिट चाहिए जो मार्केट में से हमें निकालना है, तो वो तरीका हमें थोड़ा सा पता होना चाहिए और बहुत क्विकली काम करना पड़ेगा, क्योंकि मैं देख रहा हूँ काफ़ी दिनों से यार मैं ट्रैप हो रहा हूँ। नहीं ऐसा हुआ नहीं है आज से पहले, लेकिन नहीं आज 2-3 दिन के अंदर नहीं पता क्या हो रहा है। अगर आज भी हो गया तो सिचुएशन कुछ अलग है।
एंड कुछ तो गलत हो रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं देखता हूँ। एंड चलने देते हैं मार्केट को, रेसिस्टेंस पर तो है मार्केट, लेकिन अभी कोई हमें बेरिश पैटर्न या बेरिश कैंडल यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है, ना ही मुझे कोई यहाँ पर अभी सेलर एक्टिव होते हुए दिखाई दे रहा है। फिलहाल कोई कैंडल बनेगी ना तो मैं समझ सकता हूँ कि यहाँ से बाइंग सॉरी सेलिंग आ सकती है। कल के दिन देखो, कल के दिन मार्केट ने ना कितनी हद कर दी कि 555 के लेवल के ऊपर मार्केट सस्टेंस नहीं कर पाया। कैंडल की क्लोजिंग वगैरह तो थोड़ी बहुत मुझे नहीं लगता हो गई थी, लेकिन सस्टेंस नहीं कर पाया और आज के दिन मार्केट 555 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, तो थोड़ी सी यहाँ पर दिक्कत हो सकती है, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है, क्योंकि बायर आज के दिन इसको लेकर गए हैं ऊपर की तरफ। तो देखते हैं क्या होता है। कोई नेगेटिव कैंडल मुझे दिखती है तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मैं स्कैल्पिंग करने की कोशिश करूँगा, बहुत ही आ, कम क्वांटिटी में, क्योंकि दिक्कत हो सकती है। अभी मार्केट ने नेगेटिव कैंडल तो बनाई है, लेकिन अचानक मैं पुट में एंट्री नहीं ले पाऊँगा फ़िलहाल तो। एंड मैं H D F C bank को देख रहा हूँ, हम्म, बनाने देते हैं इसको नेगेटिव कैंडल, देखते हैं क्या होता है। अभी तो मैं यहाँ पर नहीं लूँगा, टाइमिंग देख सकते हैं। वैसे स्कैल्पिंग हम कर सकते हैं, लगभग 33 हो चुके हैं, 45 के करीब इस कैंडल की क्लोजिंग होती है, 15 मिनट की कैंडल है ये। एंड अभी आ रही है मार्केट नीचे की तरफ, स्कैल्पिंग बनेगी, लेकिन अभी मैं कह नहीं सकता कि मार्केट यहाँ से नीचे आएगी। और देखते हैं क्या होता है। आनी वैसे रेसिस्टेंस है, अच्छा खासा रेसिस्टेंस है, लेकिन <laughs> मैं थोड़ा सा मतलब इतना वो नहीं कर पाऊँगा जितना कि मैं पहले करता था। थोड़ा सा मुझे सोच समझ कर यहाँ पर अब ट्रेड लेनी पड़ेगी, क्योंकि काफ़ी बार मैं ट्रैप हुआ हूँ ऐसी ही जगह पर। तो देखते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इंतज़ार करते हैं। एंड कैंडल तो अच्छी बनी है, बनने देते हैं, एक बार इसे सस्टेंस करने दीजिएगा। अगर इसी तरीके से इस कैंडल की क्लोजिंग हो जाती है तो मज़ा आ जाएगा, ठीक है ना। हो जाने देते हैं, इसकी क्लोजिंग हो जाने देते हैं, फिर मैं आपको अपडेट करता हूँ। सो ट्रेडर अभी देख सकते हैं यार कितनी भयंकर मार्केट यहाँ पर गिरी है, और यार हम यहाँ पर बिल्कुल अच्छे तरीके से अपने ट्रेड को बना पाए हैं। यहाँ पर मैं आपको पोजीशन डिटेल्स दिखा देता हूँ। सॉरी, माफ़ी चाहूँगा, मैं ट्रेड को होल्ड नहीं कर पाया एंड मैंने यार जल्दी से जल्दी एग्जिट कर दिया, क्योंकि भाई साहब इतना प्रॉफिट ठीक है। एंड ये कॉल में एक मैंने एंट्री ली थी और ये पुट में अभी मैंने इसको एग्जिट किया है एंड काफ़ी अच्छा यहाँ पर प्रॉफिट हुआ है, 4200 के करीब यहाँ पर मेरा प्रॉफिट हुआ है। देखो मार्केट देखो कितनी अच्छे तरीके से नीचे की तरफ आई है, बिल्कुल यहाँ पर इसका सपोर्ट है। देखो पहला सपोर्ट इसका यहाँ पर था, ठीक है ना। यहाँ पर अपनी एंट्री होती है, क्योंकि एंट्री होने का देखो मॉर्निंग में मैंने आपको दिखाया था, लेकिन कोई ट्रेड मेरी यहाँ पर नहीं बनी। मैंने क्या कहा था कि भाई कैंडल की क्लोजिंग देखूंगा मैं, उसके बाद ही ट्रेड लूँगा। पहले जैसे आज से पहले क्या हुआ था कि मैंने भाई साहब यहाँ पर कैंडल की क्लोजिंग भी नहीं होने दी और यहाँ पर नेगेटिव कैंडल बन रही थी। मैं सोचा भाई पुट में आएगी, रेसिस्टेंस है पावरफुल, लेकिन क्या किया उस दिन भाई ऊपर चली गई मार्केट। सेम मैंने भाई कहा था कि मुझे कैंडल की क्लोजिंग की कैंडल की क्लोजिंग चाहिए मुझे सर, उसके बाद मैं यहाँ पर पुट में एंट्री लूँगा, अन्यथा मैं पुट में एंट्री नहीं लूँगा। तो यहाँ पर देखो कैंडल की क्लोजिंग तो हो ही नहीं भाई, नेगेटिव जो मॉर्निंग में बन रही थी। अभी तो टाइम यार दो बज चुके हैं। देखो अब ये जाकर यहाँ पर ट्रेड बनी थी मेरी, सॉरी माफ़ी चाहूँगा मैं दिखा नहीं पाया, काम वगैरह के कारण, काम वगैरह चल रहा है ना, इसी कारण से बहुत मुश्किल से वीडियो बना रहा हूँ। सो कोशिश कभी कभी करता हूँ कि आपको ट्रेड दिखाऊं, लेकिन कभी कभी यार माफ़ी चाहूँगा, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। आज यार बहुत ही मतलब मैंने ऐसे काम किया है, मतलब कि सिर्फ और सिर्फ मैंने दो ही ट्रेड ली है। मतलब कहने का मतलब ये है कि मैं बिल्कुल ऐसे बैठा था जैसे बैठा नहीं रहता है कोई दुबक कर, वैसे बैठा था कि कब से मेरे जाल में फंसे मार्केट। एंड सॉरी माफ़ी चाहूँगा मैं। देखो यहाँ पर ट्रेड मैं लेने की कोशिश कर रहा था, मैंने यहाँ पर ट्रेड नहीं ली क्योंकि ट्रैप मेरी जैसा मैं सोच रहा था कंडीशन अप्लाई हो ही नहीं। यहाँ पर कैंडल की क्लोजिंग नहीं हुई, मैंने ट्रेड यहाँ पर नहीं ली। उसके बाद मार्केट ऊपर गया एंड यहाँ पर भी मैंने ट्रेड नहीं ली, यहाँ नहीं ली। क्यों नहीं ली? क्योंकि भाई साहब जब इतनी बड़ी मूवमेंट आती है ना तो वही बात हो जाती है भाई, बहुत तगड़ा, मतलब अगर इतनी बड़ी मूवमेंट आती है तो कोई ना कोई मार्केट में आया है और वो इतनी आसानी से और इतनी जल्दी मार्केट को नीचे नहीं आने देगा। हाँ, थोड़ा टाइम बिताए मार्केट रेसिस्टेंस पर, उसके बाद थोड़ी सी ऊपर जाए नीचे जाए, कोई नेगेटिव कैंडल बने, उसके बाद एंट्री बनती है। यहाँ पर कोई एंट्री नहीं बनी, लेकिन एक दिक्कत यहाँ पर हो गई क्या कि यहाँ पर मेरी एक कॉल में एंट्री बन गई थी छोटी सी, जो कि आप देख सकते हैं, ये वाली कॉल में एंट्री, ये वाली मेरी यहाँ पर बन गई थी, जो कि तेईस हज़ार छः सौ पचास की मैंने कॉल ली थी यहाँ पर। एंड इसमें मेरा तीन सौ छियासी के लगभग लॉस हो गया था। लॉस होने का कारण मैं आपको बताता हूँ। देखो यहाँ पर जब ये कैंडल बनी थी ना, यहाँ पर मैं सोचा कि ये स्विंग है, मार्केट इसको तोड़कर ऊपर गई, नीचे आई, नीचे आने के बाद ये सपोर्ट लेगी ना, इतना तो दिख रहा है भाई सपोर्ट लेगी, और बढ़िया कैंडल बनी है और पंद्रह मिनट की कैंडल बनी है ये वाली। ये वाली कैंडल की क्लोजिंग के बाद इस छोटी सी कैंडल पर थोड़ा सा प्रॉफिट दिखाया था, लेकिन भाई साहब इस कैंडल ने मेरा कर दिया खपला, मतलब कि टोटली इसमें लॉस कर दिया। तो इस कारण से इसमें लॉस हो गया, मैंने एग्जिट कर दिया भाई। यहाँ पर तो ट्रैपिंग थी बहुत बुरी तरीके से, क्योंकि देखो यार आप ही देखो कितना अच्छा स्विंग बन रहा है यहाँ पर, बढ़िया एक कैंडल भी बन रही है, और यहाँ पर मार्केट इस तरीके से जाना चाहिए था। इसका जो रेसिस्टेंस है ना, वो रेसिस्टेंस इसका था लगभग छः सौ इकहत्तर के आसपास इसका रेसिस्टेंस था, यहाँ पर इसका रेसिस्टेंस था। तो यहाँ तक ये जाने का एक्सेप्ट मैं कर रहा था। मैं आपको दिखाता हूँ कि ये मैं रेसिस्टेंस क्यों बोल रहा हूँ, आपको मैं दिखाता हूँ, इसको ही लगाएंगे। देखो मैं इसको रेसिस्टेंस इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर ये वाला लेवल इसका रेसिस्टेंस था, ये वाला लेवल मैंने लैपटॉप ओपन कर रखा है ना, उसमें मैंने लगा रखा है, यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा होगा। तो मेरी जो एक्स एक्सेप्ट मतलब मैं <laughs> ये एक्सेप्ट कर रहा था कि मार्केट को यहाँ तक जाना चाहिए था, लेकिन मार्केट करती क्या है, मार्केट देख साइकोलॉजी देखो, मार्केट मतलब मार्केट बेवकूफ़ कैसे बनाती है। पहली बार तो नहीं गई, दूसरी बार आने के बाद गई है। अब बताओ, पहली बार तो ट्रैप कर दिया, अब दूसरी बार मैंने ली नहीं भाई यार, भाई <laughs> आपको तो पता ही है, यहाँ पर ट्रैप हो गया, ऊपर नहीं गई, नीचे आ गई, फिर से यहाँ पर एक कैंडल बना दी बिल्कुल सेम। अब मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं फिर से कॉल में लूँ, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। एंड मैं सोच रहा था कि कॉल में नहीं, मैं पुट में एंट्री लूँगा, क्योंकि पुट में एंट्री बनेगी तभी मैं एंट्री लूँगा। उसके बाद भाई रेसिस्टेंस तो मुझे पता था ये वाला था, मार्केट यहाँ पर गई। उसके बाद जब इस कैंडल की क्लोजिंग हुई ना, इस कैंडल की क्लोजिंग होने के बाद मैंने यहाँ पर अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट किया। अब बताता हूँ, देखो अब मैं बताता हूँ, मैंने एक टाइम फ्रेम 15 मिनट का टाइम फ्रेम है, इस पर मैंने मुझे कंफर्मेशन तो मिल गई, लेकिन मुझे थोड़ी और कंफर्मेशन की आवश्यकता थी, मतलब थोड़ी और। तो वो मैंने थोड़ा आर एस आई, जिसे आप जानते होंगे आर एस आई, अगर ये आर एस आई 70 के आसपास ट्रेड कर रहा हो ना, तो वहाँ से मार्केट के गिरने के चांसेस रहते हैं। आप जानते नहीं हैं आर एस आई के बारे में तो मैं बता दूंगा किसी दिन, कोई दिक्कत नहीं है। तो आर एस आई ने मुझे कंफर्मेशन दी। सेकंड एक और चीज़ थी कंफर्मेशन देने के लिए, मैं 30 मिनट का चार्ट और देख रहा हूँ। जो ये वाली कैंडल बनी थी ना, उसके बाद मुझे यहाँ पर एक्यूरेसी मेरी ज़्यादा बढ़ गई थी ट्रेड लेने की। कौन सी कैंडल? 30 मिनट के टाइम फ्रेम में ये वाली, ये वाली जो कैंडल है 30 मिनट के टाइम फ्रेम में, यहाँ पर मार्केट ने रेसिस्टेंस लिया। देखो वही रेसिस्टेंस है ये वाला, यहाँ पर ये कैंडल बन गई ना। उसके बाद मेरा टारगेट सिर्फ यहीं तक था, ज़्यादा नहीं था, यहीं तक था अपना टारगेट। लेकिन मार्केट अब नीचे आई गई तो ठीक ठाक प्रॉफिट हो गया, मतलब एक मूवमेंट सी मुझे मिल गई, फायर मूवमेंट। नहीं तो मार्केट तो बहुत ऐसे चल रहा था जैसे तो गिंडार। ये थोड़ी सी फास्ट मोमेंट मिल गई, इसलिए मुझे इतना ज़्यादा प्रॉफिट हो गया है ना, इतने ज़्यादा प्रॉफिट होने के चांसेस नहीं थे, आप समझ सकते हैं। लगभग चार हज़ार दो सौ सत्तावन के करीब। अब भी थोड़ा सा लॉसेस में हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। तो इतना मुझे प्रॉफिट हो गया। अभी भाई बैलेंस कितना है, कल के दिन जो भी है लॉस हो गया था लगभग चार्जेस वगैरह भी यार ग्रो में थोड़ा सा ज़्यादा डिडक्ट होता है, तो अभी बारह हज़ार आठ सौ बयालीस के करीब बैलेंस बचा है। यार बीस के की trading से मैं चैलेंज कर रहा था, अभी भी अभी ये चार हज़ार बारह सौ कितना है ये कल आएगा तो सोलह के समथिंग हो जाएगा, सोलह सत्रह, फिर भी मैं चार हज़ार लॉस में हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। लॉस होगा तो तभी तो सीखेंगे ना यार। अब वो गलती मैं नहीं कर रहा हूँ और सुधारने की कोशिश कर रहा हूँ। काफ़ी मतलब दो दिन तो ऐसा मतलब हुआ था बहुत बुरी तरीके से, समझ नहीं आ रहा था, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, अभी हो चुका है काम। एंड मैंने बताया ना कि दो कन्फर्मेशन मुझे मिली, तीस मिनट के टाइम फ्रेम में कैंडल बनी एंड बढ़िया कैंडल बनी थी। ये देखो मार्केट ने यहाँ पर भी स्विंग बनाया था, देखो कितना बढ़िया ऊपर की तरफ गई थी, लेकिन शायद मैं तीस मिनट के टाइम फ्रेम में कॉल की बाय नहीं कर पाया, मैंने पुट की बाय की, तो कोई दिक्कत नहीं है, कभी-कभी चूक भी जाते हैं। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में मैं आपको दिखाता हूँ, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम में ये वाली कैंडल बनी थी, इसलिए मुझे थोड़ी सी कंफर्मेशन मिली थी पिन बार कैंडल। और फिर भी मार्केट ने देखो यहाँ से ट्रैप करने की कोशिश की है, लेकिन मैं नहीं ट्रैप हुआ और मैंने एग्जिट नहीं की। क्यों? क्योंकि भाई साहब मार्केट ने रेसिस्टेंस लिया है तो प्रॉपर अब ऊपर कहाँ जाएगी यार, नीचे तो आना ही पड़ेगा इस लेवल तक, इस लेवल तक था अपना, लेकिन ये जल्दी जल्दी में अपना प्रॉफिट हो गया तो बढ़िया बात है। तो इस तरीके से आज भाई मेरे trading का दिन था और इस तरीके से जो भी है मैंने ट्रेड ली है दो, और उसके बाद भाई इतना प्रॉफिट हुआ है, नहीं तो शायद आज भी ऐसा ही होता लॉसेस में। लेकिन मैं कोशिश कर रहा था, बिल्कुल बहुत ही ऐसे बैठा था मैं, मार्केट को देख रहा था, तीस मिनट का चार्ट देख रहा था, पंद्रह मिनट का चार्ट देख रहा था, लेकिन पाँच मिनट का चार्ट मैं नहीं देख रहा था भाई। पाँच मिनट का चार्ट मुझे बहुत बेकार लगता है, क्योंकि बहुत ट्रैपिंग है, मतलब छोटी मोटी कैंडल कभी भी बन जाती है उसमें, बाइंग की सेलिंग की कभी भी बन जाती है। तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आया है आज के दिन, तो इस कॉन्फिडेंस के चक्कर में कल लॉस नहीं करना है, थोड़ा सा ठीक ठाक काम करना है। ओके, कोई दिक्कत नहीं है। एंड अभी जो भी है मैंने आपको बता दिया है, एंड जो भी मैं इसको जो भी है अब तो देखेंगे, कोई दिक्कत नहीं, लिखने की तो क्या ही ज़रूरत है, लिखेंगे तो बाद में ही, अब प्रॉफिट एंड लॉस ही दिखाऊंगा आपको। ठीक है, तो फिर आज की वीडियो में बस इतना ही। एंड काफ़ी कुछ चीज़ें सीखने को आपको मिली होगी, एंड ट्रेड अच्छी बनी थी मेरी, एंड बढ़िया मार्केट तो यार क्या बताऊं, बढ़िया मार्केट तो भाई देखो बिगनर है ना, जो बिगनर है भाई बहुत ही, मैं बोलता हूँ बहुत प्रॉफिट नहीं कर पाएगा बिगनर जो, मतलब ऐसे मार्केट में रहना पड़ेगा, बहुत मार्केट ट्रैप करती है यार। मैंने देख लिया यार दो तीन दिनों में बहुत ट्रैप ट्रैपिंग की है मार्केट ने। यहाँ पर आप खुद ही देख सकती हो कैंडल की क्लोजिंग होने के बाद ऊपर नहीं गई यार, दूसरी बार गई है। आप खुद ही देखो मार्केट कितना ट्रैप करती है हमें, करती है ना, तो देख लो अब। तो इसलिए एसएल होना ज़रूरी है, एग्जिट का बटन तो नहीं दबाया जाता, <laughs> ये तो मैं महसूस कर चुका हूँ और मैंने ये देख भी लिया है, जब लॉस बढ़ता है तो एग्जिट का बटन दबाया नहीं जाता, तो एसएल लगाना ज़रूरी है, तो ये काम करिएगा। एंड कोई दिक्कत नहीं है। आज की वीडियो में बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। जय श्री कृष्णा सभी को, bye bye, tata, see you.